तीसरा भाग है सफलता का रहस्य। अंडर फोर्टीन क्रिकेट टीम, फोर्टीन यानी कि चौदह साल की, अंडर यानी कि उनके कम उम्र से, चौदह साल के कम उम्र में हो, उनकी क्रिकेट टीम थी। उनके कप्तान के रूप में एक लड़का अपनी टीम के साथ क्रिकेट मैच खेलने के लिए अहमदाबाद में आया था। उनकी टीम फाइव स्टार होटल में ठहरी थी, वहाँ पर वह रुकी थी। सुबह उठते ही पूरी टीम, कोच, मैनेजर सभी के साथ अल्पाहार यानी कि नाश्ता, नाश्ते के लिए तैयार थी। एकमात्र कप्तान ही नहीं दिखाई दे रहा था कि एकमात्र कप्तान नहीं दिखाई दे रहा था। उसे ढूँढने के लिए पूरी टीम लग गई, पर वह कहीं नहीं मिला। बाद में किसी ने जाकर उसे कमरे की गैलरी में, कहाँ देखा तो कमरे की गैलरी में देखा, तो वह एक हाथ से गेंद फेंक रहा था और ज्यों गेंद दीवार से टकरा कर वापस आती तो दूसरे हाथ से बल्ले से गेंद को खेल रहा था। साथी खिलाड़ी टीम में शामिल होने की उन्हें उसी से ही संतुष्टि थी कि उन्होंने टीम को, वह टीम में खेल रहे थे, उसी से वह संतुष्ट यानी उसी से वह खुश थे। लेकिन वह कप्तान होकर भी सारी रात अपने आप अभ्यास कर रहा था, यानी कि प्रैक्टिस कर रहा था। उसका अभ्यास एवं क्रिकेट के प्रति लगाव, लगाव यानी प्रेम अथवा लगन देखकर कोच, मैनेजर और सभी खिलाड़ी, साथी खिलाड़ी दंग रह गए। दंग रह गए यानी कि चकित रह गए, उसे ही देख रहे थे। आगे चलकर इसी लड़के ने क्रिकेट जगत में अद्वितीय सफलता प्राप्त की। अद्वितीय ऐसे कीर्तिमान उन्हें उन्होंने स्थापित किए। कई विश्व रिकॉर्ड रिकॉर्ड उसके कदम चूमने लगे, उन्होंने प्राप्त किए। कदम चूमने लगे यानी कि प्राप्त किए। किसी ने उसकी सफलता का रहस्य पूछा कि सफलता का रहस्य कारण क्या है, तो उन्होंने बड़ी विनम्रता से नम्रतापूर्वक उत्तर दिया कि मैं हर मैच तीन बार खेलता हूँ। पहले अभ्यास के रूप में, दूसरी बार सचमुच मैदान में, और तथापि तीसरी बार का कैसे, तो मैच के बाद मूल्यांकन के रूप में। कैसे, तो कैसे किस तरह वह खेले, मूल्यांकन यानी कि कीमत लगाना, पर वह कैसे खेला, कैसे सुधार, उसके लिए वह खेलता था, वह सुधार आवश्यकता के रूप में खेलता था।
यह लड़का और कोई नहीं, परंतु क्रिकेट जगत में, क्रिकेट की दुनिया में सफलता के लिए नित नए कीर्तिमान, नित नए कीर्तिमान स्थापित करने वाला कौन था? तो हमारा सचिन रमेश तेंदुलकर था। सचमुच उनमें एकाग्रता थी, मन को स्थिर करना था, अविरत अभ्यास, हर रोज लगातार अभ्यास, कठोर परिश्रम, मेहनत थी और सफलता, कामयाबी के आधार, आधार यानी कि नींव है वह।